कता सुनकर जिनको निद्रा आती है ये तुम्हारे पाप कर्म है जो तुम्हें भगवान के कता सरवन करने नहीं देते हैं इसलिए इन पापों के बीच में सुनिएगा भगवान की कता पुन्य देने वाली है और हमारे कियवे कर्म जो हम पहले कुछ गलत कर चुके हैं वो पा अधर्म की संगत हमारा मन छोड़ देता है बगवान की संदित्य मरा मन छोड़ देता है तो पाप अमारे उपर हावी हो जाता है और हमें निद्रा आ जाती है जिसें बगवान की कताओं से दूर हो जाते हैं तो बोलें महाराजी क्या करना चाहिए इस निद्रा ना आये उसके लिए क्या करें से उसके लिए जब तुम कता सुनते हो घर में पड़े पड़े हैं उन बड़े-बड़े सिंगासनों पर हाह मारा-विल्कुल मसंद लगे हैं बिलकुम हां धजाता चल रही महाराज जी अजिने के लिए खाओ खाने के लिए अ जीओ लेकिन बहुत से तुम्हारा आज खाने के लिए जी रहे हैं यह भगवान अभी तक नहीं मिला हमको कि अरे जल्दी बना दो बिना भोजन के हम नहीं चल पाएंगे वह खाने के लिए जी रहा है स्वान निद्धा तथैवचा अलपाहारी ग्रहे त्यागी विध्यारती पंचलक्षणम काग चेश्टा कववे की जैसा ध्यान होना जी पूर्ती काग चेश्टा बगो ध्यानम ध्यान हमारा बगुले की तरह होना चाहिए चेश्टा में ध्यानम ध्यानम मारा है कि भूले के लिए पेर ये करा तक से पकड़ जाते हु आद्यान होना जान था सिर्फटी के चाहिए प्यान होना चिज अच्छी चीजों को तुरंत केच कर रहें काग चेष्टा बखो ध्यान स्वान निद्रा तथ ही बचा अच्छा तुमने कुत्ते को सोते वे देखा देखा है ना उसके नजदीक से अगर तुम चुपचाप भी निकल रहे तो एक बना खोल के जरूर देखा का कौन गया एं देखता है ना हमारी निद्रा भी ऐसी होनी चाहिए ऐसी नी होनी चाहिए महारा पड़कर के सो गए गोड़े बेच दिये अब कोई व्यापारी आने वाला नहीं है अनन्द लेकर सोने मरा इसले का रहे है गोड़े बेच के सोना इसी को कहते है कोई शोर गुल हो रहा है को गुच भी हो रहा आती है न आप लोगों को एक्टिव रहो कैसे कम खा करके आसन लगा करके लेकिन बड़ा सामने बैठिएगा आसन लगा कर बैठिएगा बिल्कुल सीधे कमर जब तक सीधी रहेगी तुम्हें नींद आई नहीं सकती किसी कीमत पर जैसे कमर जुकी वैसे लटके लिने शुरू और एक बात बता दें अनाज के दुश्मन मत बनो दुश्मन बनना एं तो अपनी बुराईयों के बनो प्रेमी बनना एं तो मेरे ठाकुर के स्रीचरनों के बनो प्रेमी बनना एं तो गविंद की कताओं के बनो यही तुम्हारा जीवन सपल बनाएंगे महरा solid सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल साधना गोल्ड को और पाएं वीडियो सब से पहले और हाँ बेल आइकन तबाना ना भूलें